गूड आप्टरून एवरीवन डेली एसल बसल चैनल आप सभी का स्वागत करता है जैसे कि आज संडे है तो हमने भी सोचा कि आज संडे का कुछ स्पेशल रेसिपी तयार करते हैं तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा वोटिंग जीनी पनेर को मिला है तो इसके अलबा मैंने धनिया पत्ता हरे प्याज की पत्तिया लाल मिर्च पावडर पनीर और साथी साथ डार्क सोया सॉस भी ले लिया है चलिए स्टार्ट करते हैं चेली पनीर बनाने की रेसिपी सबसे पहले मैंने गैस आउन कर लिया है अब कडाई में हलका सा तेल डाल लेंगे तेल हलका गरम हो जाने के बाद उसमें कटे हुए पनीर के पीसेस को भी डाल लेंगे अब कर लेंगे झाल झाल पनीर को चेक कर लेंगे कि उसमें सुनवरा रंग आ गया है या नहीं अगर नहीं आया है तो थोड़े देर और पकने देंगे झाल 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 पनीर का जो रंग है वो थोड़ा सा चेंज होने तक मैं आप सभी को अपने चैनल पर एक बर विजिट कराना चाहती हूँ तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हमारी यूटूब चैनल पर आप कैसे विजिट कर सकते हैं और वहाँ जाने के बाद आप देख सकते हैं कि हमने काफे वीडियो डाली है और आप अपने इंटरेस्ट के अनुसार प्लेलिस्ट पर भी विजिट कर सकते हैं जो वीडियो आपको उसमें से पसंद आएगा आप उसे लाइक और अपने प्रेंज के साथ भी शेयर कर सकते ह तो चलिए एक बार फिर से किजन की और चलते हैं और इसी दोरान हमने पनीर को दूसरी और से भी पलट कर पका लिया है और हम देख रहे हैं कि जो पनीर है उसका कलर चेंज हो चुका है इससे अब एक दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं कर दूसरे प्लेट में अज़ते हैं आध्या प्लेट में प्लेट में इससे ही किजने तूसरे को प्लेट तो चलिए अब ग्रेवी बनाने चलते हैं तो ग्रेवी के लिए सबसे पहले मैंने उसी तेल में जीरा एड़ कर लिया है और अब जो दिंजर गाली का पेस्ट बनाए है वो इसमें डालेंगे नेक्स्ट इसमें प्याज शिमला मिल्च टमाटर, सभी चीजों को बारी-बारी से डाल कर मिक्स करते हुए पका लेंगे कर दिए अटाओर, सभी चीजों को बारी-बारी-बारी बारी-बारी से अटेशने हुए एक पर खंधे टा कर दोरी है। झाल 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 सारी सब्चियों को एड़ करने के बाद इसमें लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक और सोया सॉस को भी डाल लिया है झाल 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 इसमें आधर छोटी कोटोरी कॉण फ्लावर मिक्स करते हैं और इसे पकने के लिए थोड़ा-थोड़ा सा पाने मिला कर इसे स्टर करते रहेंगे झाल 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 ग्रेवी रेडियो ने पर हम उसमें पनीर को एड़ करते हैं पनीर आड़ करने के बाद 5-7 मिनट इसे पकने के लिए डख कर छोड़ देंगे झाल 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 तो देखिए हमारा चिली पनीर लगभग रेडि हो गया है और गार्नेशिंग के लिए इसमें धनिया पत्ता और ग्रीन ओनियन एड़ करके गर्मा गरम सर्फ करें झाल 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 को हमारी यह चली पनीर की रेसेपी काफी इजी लगी होगी और पसंद भी आई होगी और इसी के साथ ही हम अपना यह वीडियो एंड करते हैं एक पार जरूर ट्राय करें और हमें कमेंट सेक्शन में आके आके बताएं कि आपको हमारा यह रेसिपी कैसा लगा जल्दी एक और नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए टाटा बाई बाई अचा झाल Pacific कालिपाद करहें कालो झाल आके बाई झाल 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 झाल